दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में हम कक्षा 11 हिंदी काव्य से कबीरदास द्वारा रचित पदावली लेकर आए हैं। साथियों, पदावली में कबीरदास जी ने आम जनमानस तक अपनी बातों को पहुंचाने के लिए बड़े ही प्रभावपूर्ण तरीके से दाम्पत्य जीवन अर्थात वैवाहिक जीवन के प्रतीकों द्वारा ईश्वर की भक्ति किया है। साथियों, कबीरदास जी ने स्वयं इस जीवात्मा को पत्नी का प्रतीक और उस परमात्मा को पति परमेश्वर का प्रतीक मानकर परमात्मा के प्रति प्रेम प्रकट किया है। कबीरदास निर्गुण काव्यधारा के कवि हैं, इसलिए कबीरदास के परमात्मा ईश्वर प्रभु निराकार हैं, उनका कोई आकार नहीं है, वह तो कण कण में निवास करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पदावली की भाषा सधुक्कड़ी है, शैली प्रतीकात्मक है। क्यों प्रतीकात्मक है? क्योंकि इसमें कबीरदास जी ने इस जीवात्मा को पत्नी का प्रतीक माना है और परमात्मा को पति परमेश्वर का प्रतीक माना है। छंद गेय छंद है, रस संयोग श्रृंगार और शांत रस है। तो चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> दुल्हनी गावहूँ मंगलाचार। दुल्हनी मतलब दुल्हन, विवाहित स्त्रियां। गावहूँ मतलब गाओ, मंगलाचार मतलब मंगल सगुन के गीत। कबीर जी कहते हैं कि हे दुल्हिनों, तुम मंगल सगुन के गीत गाओ। हम घरी आयो हो राजा राम भरतार, हम घरी आए हो क्योंकि हमारे घर राजा राम श्री राम पर भरतार, भरतार मतलब भरता करने वाला, पालन पोषण करने वाला पति, क्योंकि हमारे घर श्री राम भरतार पति के रूप में आए हैं। एक बार पुनः समझ लीजिए। <clears throat> कबीर जी कहते हैं कि हे दुल्हिनों, तुम मंगल सगुन के गीत गाओ, क्योंकि हमारे घर श्री राम पति के रूप में आए हैं। श्री राम का मतलब परमात्मा। तन रति करी मैं मन रति करूँ पंच तत्व बराती। तन मतलब शरीर, रति मतलब प्रेम, करी मैं मैं तन से प्रेम करूँगी, मन रति करूँ, रति का मतलब प्रेम, मन से प्रेम करूँगी। मैं अपने राम रूपी पति को तन और मन से प्रेम करूंगी, तन मन से अपने राम रूपी पति की सेवा करूंगी। पंचतत्व बराती, पंचतत्व का अर्थ पंचतत्व यानी पांच तत्व, अग्नि, वायु, पृथ्वी, जल, आकाश। बराती मतलब बराती। हमारे पति के साथ पांच तत्व अग्नि, वायु, पृथ्वी, जल, आकाश बाराती बनकर आए हैं। आगे देखिए, रामदेव मोर पाहुने आए, मैं जोबन मैं माती। रामदेव मोर पाहुने आए, श्री राम मोर पाहुने आए, मेरे पहुना के रूप में आए हैं। श्री राम मेरे पति परमेश्वर या पहुना के रूप में आए हैं। मैं जोबन मैं माती, जोबन मतलब यवन, मैं माती मतलब मदमस्त हो जाना, और मैं यवन से मदमस्त हो गई हूँ या मैं पूर्ण रूप से यवन संपन्न हो गई हूँ। एक बार पुनः समझ लीजिए, श्री राम मेरे पहुना के रूप में आए हैं और मैं यवन संपन्न हो गई हूँ या यवन से मदमस्त हो गई हूँ। शरीर सरोवर बेदी कर हूँ ब्रह्म वेद उचार। शरीर सरोवर, मैं अपने इस सरोवर रूपी शरीर की वेदी कर हूँ, वेदी बनाऊंगी, वेदी यानी कुंड बनाऊंगी जिसमें आग जलाया जाता है। मैं अपने इस सरोवर रूपी शरीर की वेदी बनाऊंगी, ब्रह्म वेद उपचार उचार, और ब्रह्मा जी वेद, वेद मतलब वेद के उचार मतलब उच्चारण करना, और ब्रह्मा जी खुद मेरे विवाह के लिए वैदिक मंत्र पढ़ेंगे। फिर समझ लीजिए, मैं अपने इस शरीर रूपी सरोवर की वेदी बनाऊंगी और ब्रह्मा जी खुद मेरे विवाह संस्कार के वेद उच्चार मंत्रों का उच्चारण करेंगे, मंत्र पढ़ेंगे। रामदेव संग भावरी ले हूँ, मैं श्री राम के साथ भावरी ले हूँ, फेरे लूँगी। मैं राम के साथ भावरी, भावरी मतलब विवाह में जो साथ फेरे लिया जाता है, मैं श्री राम के साथ फेरे लूँगी। धनी धनी भाग हमारे, मेरा भाग्य तो बहुत धन्य है या मैं बहुत बड़ी भाग्यशाली हूँ। मैं श्री राम के साथ फेरे लूँगी, मैं तो बहुत बड़ी भाग्यशाली हूँ, धन्य हूँ। आगे देखिए, सूर तैतीसों कौतिक आए, मुनिवर सहस अट्ठासी।
सूर तैतीसों, सूर तैतीसों यानी तैतीस करोड़ सूर देवी देवता, कौतिक मतलब करोड़, तैतीस मतलब तैतीस, आए, मुनिवर मतलब मुनि, सहस अट्ठासी, अट्ठासी मतलब अट्ठासी। तो हमारे शास्त्रों में ऐसा वर्णन है कि हिंदू धर्म में तैतीस करोड़ देवी देवता है और अट्ठासी हजार मुनि हैं। तो कबीरदास जी कहते हैं हमारे इस मिलन को, हमारे इस विवाह को देखने के लिए तैतीस करोड़ देवी देवता और अट्ठासी हजार मुनिगण भी आए हैं। कहे कबीर हम ब्याही चले, पुरुष एक अविनाशी। कबीरदास जी कहते हैं, कहे कबीर, कबीरदास जी कहते हैं हम ब्याही चले हैं पुरुष एक अविनाशी, कि हम, हम एक अविनाशी पुरुष के साथ, एक अविनाशी पुरुष परमात्मा के साथ, अविनाशी मतलब जिसका कभी न नाश हो। कबीरदास जी कहते हैं कि हम एक अविनाशी पुरुष परमात्मा के साथ ब्याही चले, ब्याह के बंधन में बंधने जा रहे हैं। अब अगला देखिए, इस पद्यांश में कबीरदास जी ने बताया है कि कठिन साधना के बाद ही ईश्वर की प्राप्ति संभव हो सकती है। तो चलिए ध्यान दीजिए। बहुत दिनन थे प्रीतम पाए, भाग बड़े घरी बैठे आए। बहुत दिनन थे यानी बहुत दिनों के बाद, प्रीतम, प्रीतम का अर्थ प्रियतम, पाए मतलब मिले हैं, प्राप्त हुए हैं। कबीरदास जी कहते हैं कि बहुत दिनों के बाद मुझे परमात्मा रूपी प्रियतम प्राप्त हुए हैं। भाग बड़े घर ही बैठे आए, भाग्य बड़े, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, घर ही बैठे कि मैं घर बैठी रही, आए और वह खुद मिलने आए हैं। एक बार पुनः समझ लीजिए, कबीरदास जी कहते हैं कि बहुत दिनों के बाद मुझे परमात्मा रूपी प्रियतम प्राप्त हुए हैं। मैं बड़ी भाग्यशाली हूँ कि मैं घर बैठी रही और परमात्मा रूपी प्रियतम स्वयं मिलने आए हैं। मंगलाचार माही मन राखों, मंगलाचार यानी मंगल सगुन के गीत, माही मन राखो, मन में राखो, रखने लगी हूँ या गाने लगी हूँ। इस प्रकार समझिए कि मैं प्रसन्न होकर मन ही मन, माही मन यानी मन ही मन मंगलाचार राखो, मंगल के गीत गाने लगी हूँ। मैं प्रसन्न होकर मन ही मन मंगल के गीत गाने लगी हूँ। राम रसायन रसना चासो, रसना और अपने जीभ से राम रसायन, राम के रसायन आनंद रूपी रस को चासो चखने लगी हूँ। और मैं अपने जीभ से परमात्मा के, राम के आनंद रूपी रस को चखने लगी हूँ।
मंदिर माही भया उजियारा, मंदिर माही यानी मेरे मन मंदिर में भया उजियारा, उजाला हो गया है। तो उजाला प्रकाश ज्ञान का प्रतीक है। तो ऐसे समझ लीजिए कि मेरे मन मंदिर में ज्ञान का प्रकाश हो गया है। ले सुती अपना पीयू प्यारा, ले सुती मतलब सोऊँगी, अपना मतलब अपने, पीयू मतलब प्रियतम, प्यारा मतलब प्रिय। अब मैं अपने प्रियतम प्रिय और अब मैं अपने प्रिय प्रियतम राम के साथ सोऊँगी, अर्थात मिलन सुख का आनंद भोगूँगी। एक बार पुनः समझ लीजिए इस लाइन को। मेरे मन मंदिर में ज्ञान का प्रकाश हो गया है, मैं अब अपने प्रिय राम के साथ सोऊँगी, अर्थात मिलन सुख का आनंद भोगूँगी। मैं रनी राशि जे निधि पाई, रनी राशि यानी रत्नों की निधि मतलब भंडार, खजाना। कबीर जी कहते हैं मेरे लिए परमात्मा का मिलना रनी राशि जे निधि पाई, रत्नों के निधि भंडार मिलने जैसा है। कबीरदास जी कहते हैं कि मुझे परमात्मा का प्राप्त होना, मुझे परमात्मा प्राप्त होना किसी रत्नों के भंडार प्राप्त होने जैसा है। हम ही कहा मैं इस योग्य कहाँ थी, यह तुम ही बढ़ाई, यह तो राम की ही, परमात्मा की ही बढ़ाई है, कृपा है कि वह मुझे प्राप्त हुए हैं। कहे कबीर मैं कछु न किन्हो, कबीरदास जी कहते हैं कि मैंने कुछ नहीं किया, सखी सुहाग राम मोहि दिन हो, राम ने, परमात्मा ने खुद मुझे सुहागन बनाया है। कबीरदास जी कहते हैं कि मैंने कुछ नहीं किया, परमात्मा ने मुझ पर कृपा करके मुझे खुद सुहागन बनाया है। आगे देखिए, इस पद्य में कबीर जी ने ज्ञान के महत्व को बताया है। ध्यान दीजिएगा। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे। कबीर जी कहते हैं संतो भाई, हे संत भाइयों, आई ज्ञान की आंधी रे, ज्ञान की आंधी आ गई है। कबीर जी कहते हैं कि हे संत भाइयों, ज्ञान की आंधी आ गई है। भरम की टाटी सबे उड़ाड़ी, इस ज्ञान की आंधी में भरम की टाटी सबे उड़ाड़ी, भ्रम रूपी टाटी उड़ गई है। टाटी मतलब जैसे झोपड़ी ओपड़ी में बांस का एक पर्दा बनाया जाता है, वही टाटी। तो इस ज्ञान की आंधी में भ्रम की टाटी पर्दे उड़ गए हैं। माया रहे न बांधी, भ्रम दूर होते ही माया रहे न बांधी रे, मैं माया में भी बंधा नहीं रहा, अर्थात भ्रम के दूर होते ही माया से भी मुक्ति मिल गई है।
दुचते की दोई थुनी गिरानी, मोह बलिंडा टूटा। दुचते की अर्थात छप्पर की दोई थुनी गिरानी, दोनों थुनी गिरने से, थुनी थुनी का मतलब जो झोपड़ी में मट्टी के घर में जो दो थुनी लगे होते हैं, लकड़ी लगे होते हैं, उसी को थुनी कहते हैं, जिस पर छप्पर टीका होता है। मोह बलिंडा टूटा, बलिंडा मतलब छप्पर के बीच में जो मोटा सा लकड़ी रहता है उसको बलिंडा। तो दुचते की दोई थुनी गिरानी, इस ज्ञान की आंधी में छप्पर के दोनों थुनी गिरने से मोह बलिंडा टूटा, मोह भी समाप्त हो गया है, मोह का बलिंडा टूट गया है। कहने का मतलब है जैसे आंधी आने पर छप्पर की दोनों थूनी गिर जाती है, बलिंडा टूट जाता है, उसी प्रकार इस ज्ञान की आंधी में हमारे भीतर से सांसारिक वासना और मोह समाप्त हो गया है। आगे देखिए, तृष्णा छानी परी घरी ऊपर, कुबुद्धि का भांडा फूटा। तृष्णा छानी परी घर ऊपरी, कुबुद्धि का भांडा फूटा। तृष्णा छानी, तीसरा तृष्णा रूपी छप्पर के परी घरी ऊपर, तीसरा रूपी छप्पर का घर के ऊपर गिरने से तृष्णा, तृष्णा का अर्थ होता है प्यास, वासना। तृष्णा रूपी छप्पर के घर के ऊपर गिरने से कुबुद्धि का भांडा, दुर्बुद्धि रूपी भांडा बर्तन टूट गई है। जैसे आंधी में छप्पर गिरता है और छप्पर के नीचे रखा हुआ बर्तन फूट जाता है, उसी प्रकार इस ज्ञान की आंधी में तृष्णा रूपी छप्पर के गिरने से हमारी दुर्बुद्धि सद्बुद्धि में बदल गई है। आगे देखिए, जोग जुक्ति करी संतो बांधी, निर्चु चुए न पाड़ी। जोग जुक्ति करी संतो बांधी, अब संतों ने जोग जुक्ति करी, योग और युक्तियों के बल पर बांधी नए शरीर रूपी छप्पर का निर्माण किया है। अब संतों ने योग और युक्तियों के बल पर बांधी नए शरीर रूपी छप्पर का निर्माण किया है। <clears throat> निर्चू चुए न पाड़ी, निर्चू मतलब बूंद भी, चुए न मतलब चू नहीं सकती, निर्चू मतलब नीचे, पानी मतलब पानी। अब इस शरीर रूपी छप्पर को वासना की एक भी बूंद भी स्पर्श नहीं कर सकती। फिर से समझ लीजिए, संतों ने योग और युक्तियों के बल पर अब शरीर रूपी छप्पर का निर्माण किया है। अब इसमें वासना की एक भी बूंद भी टपक नहीं सकती।
कूड़ कपट काया का निकस्या, काया का मतलब शरीर का, इस शरीर का सारा कूड़ कपट, कूड़ा करकट निकस्या निकल गया है, दूर हो गया है। अब इस शरीर से जितने कूड़ा करकट थे, कूड़ा करकट का मतलब मोह, माया, तृष्णा, वासना, जितने भी यह कूड़ा करकट थे वे दूर हो गए हैं, निकल गए हैं। हरि की गति जब जानी, क्योंकि हमने हरि की गति जानी, ईश्वर की गति को समझ लिया है। आंधी पीछे जो जल बूठा, इस ज्ञान रूपी आंधी के बाद जो जल बूठा, जो ईश्वर के जल की वर्षा हुई, इस ज्ञान रूपी आंधी के बाद ईश्वर के जल की जो वर्षा हुई, जो ईश्वरीय जल की वर्षा हुई, प्रेम हरि जन भीना, उसमें सभी जन, सभी भक्त जन प्रेम हरि ईश्वर के प्रेम में भीना भीग गए। एक बार पुनः समझ लीजिए, इस ज्ञान रूपी आंधी के बाद जो ईश्वरीय प्रेम की वर्षा हुई, उसमें सभी भक्त ईश्वरीय प्रेम से भीग गए। कहे कबीर भान के प्रकटे, उदित भया तमसीना। कहे कबीर, कहे कबीर, कबीरदास जी कहते हैं कि ईश्वरीय प्रेम की वर्षा के बाद भान के प्रकटे, भान मतलब सूर्य का, प्रगटे मतलब प्रकट होना, ज्ञान रूपी सूर्य का प्रकट हुआ। कबीरदास जी कहते हैं कि ईश्वरीय प्रेम की वर्षा के बाद फिर ज्ञान रूपी सूर्य का प्रकट हुआ, उदित भयातम सीना, और इसके उदित होने से ही तम मतलब अंधकार, सीना मतलब दूर हो जाना, और इसके उदित होने से ही सारा अंधकार, अज्ञान रूपी अंधकार समाप्त हो गया, दूर हो गया। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा उत्साहवर्धन कीजिएगा, ताकि हम आपके लिए इस तरह की वीडियो लाते रहें।